और इस बीच चुनाव से जुड़ी ये बड़ी खबर सामने आ रही है। JANTA TV पर संयुक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी संयुक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर इंद्रजीत सिंह ने जानकारी दी है। जनता टीवी पर संयुक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर इंद्रजीत सिंह ने अहम जानकारी जनता टीवी से साझा की है। हरियाणा के चुनावी रण में अब एक हजार एक सौ अड़सठ उम्मीदवार बचे हैं। आचार संहिता के चलते 9 करोड़ की जब्ती हुई और शराब नकदी के साथ ही और भी तमाम जानकारियां उन्होंने चुनाव से जुड़ी दी हैं। और निर्वाचन अधिकारी से खास बातचीत की है हमारे संवाददाता पवन सिवन ने, सुनिए।
हरियाणा के संयुक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर इंद्रजीत मेरे साथ है। हरियाणा में आज जो विधानसभा चुनाव 2019 है उसमें नाम वापस लेने का अंतिम दिन था और अब हरियाणा के सियासी मैदान में कितने योद्धा बचे हैं इसके ऊपर बातचीत करने के लिए मेरे साथ डॉक्टर इंद्रजीत हैं। सर, सबसे पहले आपका जनता टीवी पे स्वागत है सर। दूसरा सर, आज जो है वो 7 अक्टूबर को नाम वापस लेने का अंतिम दिन था, अब उम्मीदवार कितने बचे हैं सर मैदान में?
देखिए, इस समय मैदान में ग्यारह सौ अड़सठ उम्मीदवार बचे हैं और सबसे अधिक हिसार जिले में 118 और सबसे कम पंचकुला जिले में 24 हैं।
जी आ, सर, आ, 2019 का ये रण है, इसमें जो है वो उम्मीदवार जो हैं वो ग्यारह सौ अड़सठ अब मैदान में है। 2014 की बात करते हैं सर, 2014 में कितने मैदान में उम्मीदवार थे सर?
2014 में विधानसभा के अंदर तेरह सौ इक्यावन थे।
जी आ, अब सर जो है वो ये उम्मीदवार ग्यारह सौ अड़सठ हैं, लेकिन कितने इनमें राजनीतिक दलों के हैं, कितने जो है वो निर्दलीय, वो प्रोसेस कब तक हो पाएगा? क्योंकि पूरे प्रदेश का डाटा नब्बे विधानसभा का आना है, तो वो कंपाइलिंग पूरी आपके पास कब तक हो जाएगी सर?
देखिए, नाम वापसी के बाद फॉर्म सेवन कंप्लीट करना होता है। अल्फ़ाबेटिकली कैंडिडेट्स के नेम आते हैं, party wise, national party, state party, फिर उसके बाद रजिस्टर्ड और इंडिपेंडेंट। तो एक प्रोसेस है, वो बड़ा केयरफुली करना पड़ता है और कल तक वो बन के हमारे पास आ जाएगा और उसके जरिए हम मेल, फीमेल और पार्टी वाइज और इधर से जो इंडिपेंडेंट हैं उनकी डिटेल दे पाएंगे।
जी आ, सर, आप चुनाव की आचार संहिता जो है वो प्रदेश में लागू है, इस दौरान जो है वो आ, जो जब्ती हुई है, आ, चाहे वो नकदी की है, चाहे वो लिक्कर की है या फिर अन्य जो आ, सामान की जब्ती हुई है, वो कितने का जब्त जो है वो किया गया और कौन-कौन सा उसमें सामान है सर?
देखिए, अब तक जो कैश सीज हुआ है दो करोड़ छियासठ लाख। इसी प्रकार से जो शराब है करीब एक लाख तैंतीस हजार चार सौ छप्पन लीटर, जिसकी मार्केट वैल्यू दो करोड़ तिरानवे लाख। और इसी प्रकार से जो ड्रग्स, नारकोटिक्स इत्यादि है जिसकी मार्केट वैल्यू हमारे पास तीन करोड़ चवालीस लाख है। तो इस प्रकार से अब तक जो टोटल सीजर है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगने के बाद वो लगभग नौ करोड़ रुपए का है।
और साथ ही सर जो है वो अब आप जो सी विजिल है आपका, उसके ऊपर शिकायतें मिल रही होंगी आपको, किस जगह से कितनी शिकायतें मिली है? और सी विजिल एक बार फिर हम चाहेंगे कि लोगों को इसके बारे में आप बताएं कि सी विजिल से क्या वो है वो अपडेट कर सकते हैं, क्या वो किस तरह से कर सकते हैं।
देखिए, अभी तक सी विजिल पर हमें 1514 शिकायतें प्राप्त हुई हैं, जिनमें से 1200 शिकायतें सही पाई गई। और अभी तक आपके जानकारी के लिए मैं बताना चाहूँगा कि जो 1514 शिकायतें मिली हैं उसमें से केवल एक शिकायत पेंडिंग है, बाकी सबका निपटारा कर दिया गया है। और सबसे अधिक हमें कैथल डिस्ट्रिक्ट में 278 प्राप्त हुई हैं। इसी प्रकार से अगर देखा जाए हिसार में 231 और सिरसा में 226 शिकायतें मिली हैं। तो इस प्रकार से 1514 शिकायतें मिलना ये दर्शाता है कि जनता सी विजिल का इस्तेमाल कर रही है। जहां कहीं भी उनको लगता है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन हो रहा है तो वो दो मिनट का वीडियो बना करके या फोटो क्लिक करके उसको अपलोड कर रहे हैं और उसी समय जो भी टीम है नियर बाय 20 मिनट के अंदर अंदर वहां पहुंचने का प्रयास करती है और 100 मिनट के अंदर अंदर उस पर एक्शन लिया जाता है। तो आपके माध्यम से मैं अपील करना चाहूँगा कि हर एक व्यक्ति, आम नागरिक सी विजिल के माध्यम से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की आंख नाक कान बन करके एक ऑब्जर्वर की तरह काम कर सकते हैं। जहां कहीं भी लगता है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन हो रहा है तो वो सी विजिल के ऊपर कंप्लेंट कर सकते हैं। इसमें दोनों चीजें हैं। अगर कोई चाहता है कि उनका मोबाइल नंबर ना जाए, उनकी आइडेंटिटी गुप्त रहे, तो वो भी इसके अंदर प्रोविजन है। अगर वो अपना मोबाइल नंबर, अपने नेम इत्यादि को जारी रखता है तो उसके पास ये रिप्लाई भी जाएगा कि क्या एक्शन लिया गया है।
डॉक्टर साहब, इसके अलावा जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है उनके तरफ से कोई अधिकारियों का एक प्रतिनिधिमंडल यहाँ पर जो है वो आने की जानकारी है, वो दो दिन यहाँ रहने की जानकारी है, क्या कार्यक्रम रहेगा सर? और क्या ये अंतिम जो है वो इस तरीके की एक बड़ी बैठक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की यहाँ हरियाणा आकर हो रही है?
देखिए, चुनावी तैयारियों की समीक्षा के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया 9 और 10 अक्टूबर को चंडीगढ़ आ रहे हैं और इसमें 9 तारीख को सबसे पहले जो मीटिंग होगी पॉलिटिकल पार्टीज के जो प्रतिनिधि हैं उनके साथ मीटिंग होगी। हर एक पार्टी को 15 मिनट का समय दिया गया है और वो जो एक निश्चित समय है सबको सूचित कर दिया गया है। उसके पश्चात सीओ ऑफिस और जो पुलिस नोडल ऑफिसर है उनके साथ मीटिंग होगी और उसके पश्चात जो स्टेट नोडल ऑफिसर हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट के, उनका जायजा लेने के लिए बैठक की जाएगी और अगले दिन जिले के सभी एसपी और डीसी, इसी प्रकार से divisional commissioner, IG, ADGP, police range, उनके साथ बैठक होगी और उसके पश्चात chief secretary, DGP, ACS home इत्यादि के साथ मीटिंग होगी और उस मीटिंग के साथ जो प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, जो पत्रकार महोदय हैं, उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी।
जी, तो आप पूरे तरीके से आप जो है वो अंतिम तैयारियों को अंतिम रूप देने में लगे हुए हैं।
जी बिल्कुल, हमारी तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं और जैसे जैसे कमीशन की हिदायतें हैं उसके मुताबिक प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है और पूरी तैयारी कर चुके हैं।
धन्यवाद डॉक्टर। तो ये डॉक्टर इंद्रजीत हैं जो संयुक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं और हमारे साथ थे। इन्होंने जानकारी दी है कि 2019 के विधानसभा चुनाव में अब नाम वापस लेने के बाद मैदान में ग्यारह सौ अड़सठ उम्मीदवार बचे हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा हिसार में 117 है, जबकि सबसे कम पंचकुला जिले में 24 उम्मीदवार जो है वो मैदान में है। और साथ ही उन्होंने जानकारी दी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो टीम है वो दो दिन के लिए हरियाणा यानी चंडीगढ़ आ रही है और सभी जो चुनाव से जुड़े अधिकारी हैं और जो राजनीतिक दल हैं उनके साथ दो दिन तक बैठक रहेगी और इसके बाद 10 तारीख को शाम को मीडिया से रूबरू जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अधिकारी होंगे और जो पूरी व्यवस्था की गई है, जो पूरी बैठक होगी उस पर जो निकल कर आएगा उसकी जानकारी देंगे। जी।
बहुत शुक्रिया पवन आपका इस तमाम जानकारी के लिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।